सब कैसे हैं आप लोग तो आज की क्लास में हम लोग एक continuity differentiability की short trick डिसकस करेंगे और short trick ही नहीं super short trick उससे आपको continuity differentiability का concept भी clear हो जाएगा और सारे के सारे question केवल इसी trick से solve हो जाएगे तो क्या है short trick ज़रा समझते हैं ध्यान से बहुत ध्यान से समझो question की help से मैं आपको समझा रहा हूँ और मैं surety दे रहा हूँ आपको आप से continuity differentiability के सारे के सारे question second में solve हो जाएगे ठीक है तो क्या है short trick minus x minus 5 by 2 x less than equal to minus 5 by 2 question यह रहा हमारा minus cos x minus 5 by 2 से 0 के बीच में x minus 1 यह और lnx यह हैं बहुत बड़ा question है इसमें हमें continuity और differentiability चेक कर दी है और मैं हर point पर continuity और differentiability चेक करूँगा हर point बतला जो जो break point होते हैं कौन-कौन से हैं minus 5 by 2 है then 0 है then 1 है तो 3 point है जहाँ पर हमें इसी continuity और differentiability चेक करनी होगी देखो कितनी जल्दी आप लोग इसको solve कर दोगे इस short trick के बाद बहुत ध्यान दे समझना ठीक है बहुत ज़्यान दे समझना कितनी जल्दी आप लोग इसको solve कर दोगे इस method के बाद continuity और differentiability देखो जी जब भी आपको continuity चेक करनी हो तो आपको क्या करना है continuity चेक करनी हो तो आपको direct limit पुट कर देनी है और कुछ नहीं करना continuity चेक करनी है LHL आराइचल direct चेक कर दो आपका answer आ जाएगा जैसे minus 5 by 2 पर चेक करनी थी यह रहा तो minus 5 by 2 डालो यहाँ पर तो minus 5 by 2 डालने पर कितना आ रहा है? 0 आ रहा है क्योंकि plus का pi by 2 minus का pi by 2 अंसर आ गया 0 जब आप minus 5 by 2 यहाँ डालो गया तो cos pi by 2 हो गया 0 तो यह 0 यह 0 तो यह continuous हो गया ठीक है? 0 डालो इसमें cos 0 कितना हो गया? 1 तो minus 1 यह minus 1 ठीक है? तो 0 पर भी continuous हो गया दोनों बराबर आ रहे हैं ना? 1 डालो 1 minus 1 0 log 1 0 तो भीया 1 पर भी continuous हो गया तो minus pi by 2 पर 0 पर 1 पर 3 पर continuous है देख लो मैंने कितीनी जल्दी इसको solve कर दिया? आपको शायद एक question भी आपसे solve नहीं होता आप लंबे method से कर करते हैं और इस trick से आप सारे के सारे questions इसी तरीके से बहुत जल्दी solve कर सकते हैं differentiability check करनी है differentiability चाहिए नहीं, differentiation है या नहीं, differentiation possible है या नहीं तो differentiate कर दो सबसे पहला काम तो इसका differentiation हो गया minus का 1 इसका differentiation हो गया sin x इसका differentiation हो गया 1 इसका differentiation हो गया 1 upon x बात समझ गए? आप simple सी बात है limit check put कर दो minus pi by 2 डालो गया minus 1 नहीं ही रहेगा minus pi by 2 डालोगे sin minus pi by 2 minus का 1 होता है तो यानि कि same आ रहा है तो differentiable हो गया 0 डालो, sin 0, 0 हो गया sin 0, 0 हो गया, 0 डालोगे 1 आ रहा है तो 0 पर 0, 0 पर 1, तो differentiable नहीं है ठीक, 1 डालो, 1 पे 1, 1 पे 1 तो यह differentiable है तो यानि कि minus pi by 2, 0 और 1 पर continuous है 1 minus pi by 2 और 1 पर differentiable भी है 0 पर differentiable नहीं है तो अब इस trick से आप लोग इस question को करके देखना ठीक है और एक sheet मैं आपको telegram group पर share करूँगा अगर telegram में आप join नहीं होए हो नीचे link उसका description box में given है उस पर join हो जाओ ठीक, unacademy पर मेरी classes होती है बेटा उस पर भी आप लोग देख सकते है ठीक है, उसकी detail भी मैंने नीचे लिख सकते है किस तरीके साब को subscription लेना है किस तरीके साब को discount लेना है extra discount चाहिए तो मेरे number पर WhatsApp पर contact कर सकते हैं उसमें भी आपकी help कर दूँगा तो उस sheet को करके देखना आपके पास जो questions है उनको करके देखना previous years के questions करके देखना फिर मुझे बताना कि questions solve हो रही है या नहीं और ये short trick आपकी कितनी मददगार है ओके बच्चो बाई बाई all the best